सब्सक्राइब करिए Career Adda channel को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। देखो, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियंस होते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इंजीनियरिंग का स्कोप खत्म हो गया, अब इंजीनियरिंग का स्कोप नहीं रहा। तो उन लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि पहले सबसे पहले कि आप कितना जानते हो इंजीनियरिंग के बारे में, कितना इंडस्ट्री को रीड करते हो, कितनी सारी चीज़ें आप जानते हो, ये जानना बहुत ज़रूरी है। देखो इंजीनियरिंग फील्ड में कि डजेंट मैटर कि आप कितने अच्छे नंबर लेकर के आते हो, थ्योरेटिकल नॉलेज इंजीनियरिंग में कुछ मैटर नहीं करता, प्रैक्टिकल नॉलेज ही सब कुछ है। मैंने हर वीडियो में आप लोगों को ये बताया कि इंजीनियरिंग में जब भी आप जाओ तो प्रैक्टिकल नॉलेज पे फोकस करो और प्रैक्टिकल नॉलेज ही सब कुछ होता है। ऐसा नहीं है कि आपने आ, सिर्फ रट्टा मार लिया, रट्टा मार के अच्छे नंबर लेकर के आया तो अच्छी कंपनी में प्लेसमेंट हो जाएगा, अच्छी जगह पे जॉब लग जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, गूगल और एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियाँ हैं, उन्होंने क्लियर कट कह दिया है कि हमें एक टेक्निकल बंदे की ज़रूरत होती है, हमें जो प्रैक्टिकल नॉलेज हो बंदा उसकी ज़रूरत हो, डजेंट मैटर कि कितना क्वालिफाइड है। लेकिन उसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ कि इंजीनियरिंग किए हुए स्टूडेंट ही गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या फिर जितनी भी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज है उसमें जॉब कर रहे हैं। तो उन लोगों के लिए एक सबक है जो लोग कहते हैं कि इंजीनियरिंग का स्कोप खत्म है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं ऐसा है। क्या कंपनीज बंद हो गई, क्या इंडस्ट्री चलना बंद हो गई? आपको मैं बता दूं, चलो प्राइवेट इंडस्ट्री की बात छोड़ दो, ठीक है। प्राइवेट इंडस्ट्री में अगर आप कहते हो कि स्कोप नहीं है, एक रेशियो आपको देखना पड़ेगा। बहुत सारे लोग पास आउट हो रहे हैं, हर घर में एक इंजीनियर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जॉब नहीं है, जॉब तब भी है बहुत बड़े लेवल पे, बड़े, बड़े स्केल पे। लेकिन आप अपने अंदर वो आ, स्किल तो लाओ कि जिस स्किल से आप उस जॉब तक पहुंच सकते हो। और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, अगर गवर्नमेंट इंडस्ट्री की बात करें तो N T P C, B H E L, GAIL हो गया, उसके बाद इंडियन रेलवे हो गया, डी एम आर सी हो गया, इन सारी जगहों पर भी इंजीनियर्स हैं। ऐसा नहीं है कि इंजीनियर्स नहीं है। बिना इंजीनियर्स के इतना आसान नहीं है चीज़ें मैनेज कर लेना और चीज़ें चल जाना। इंजीनियर्स ही तो बना रहे हैं। आप जिस मोबाइल फ़ोन में मेरा वीडियो देख रहे हैं वो मोबाइल फ़ोन भी एक इंजीनियर ने ही बनाया है। तो ऑब्वियसली इंजीनियरिंग का स्कोप ऐसा नहीं है कि ख़त्म है, इंजीनियरिंग स्कोप कभी नहीं ख़त्म हो सकता है। ये कहने वाले और ये माइंडसेट में ये बातें रखने वाले लोग ना आ, अपनी सोच बदल लें, बेहतर होगा। और मैं एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, टाइम टू टाइम ब्रांच की वैल्यू ज़रूर थोड़ी सी डाउन हुई है। मैंने हर बार ये बोला है, कभी कोई ब्रांच अप हुआ है, कोई कभी कोई ब्रांच की जॉब अप हुई है, तो वो वो माइंडसेट आपको रखना बड़ा ज़रूरी है कि थोड़ा सा पेशेंस भी रखना ज़रूरी है कि मान लो 2021 में या 2020 में या 2022 में आने वाले टाइम में किसी ब्रांच का स्कोप ज़्यादा हो जाएगा, किसी ब्रांच का स्कोप बहुत कम होगा। अब जैसे लॉकडाउन में एग्जाम्पल ले लो, कंप्यूटर साइंस आईटी वालों का जो वर्क फ्रॉम होम पे जॉब थी, तो ऑब्वियसली बहुत सारे जॉब निकले उस ड्यूरेशन में। लेकिन वहीं मैकेनिकल ले लो, इलेक्ट्रिकल ले लो, इलेक्ट्रॉनिक्स ले लो, ऐसे इंजीनियरिंग की वैकेंसीज ही नहीं निकल पाई, तो चीज़ें बड़ी कॉम्प्लिकेटेड हुई। तो ये ये माइंडसेट में लाना कि इंजीनियरिंग का स्कोप खत्म होगा, अब इंजीनियरिंग मत करना, बहुत बेकार हो गया, ऐसे लोग प्लीज़ अपनी मेंटेलिटी बदल लो। आज भी ऐसी है, जितनी भी बड़ी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं उनमें भी इंजीनियर्स की ज़रूरत पड़ती है। हर जगह इंजीनियर्स की ज़रूरत है। आप मेडिकल फील्ड में ले लो, मेडिकल फील्ड में भी जितने भी इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग होते हैं, जितने भी आप देखो होते हैं सर्जिकल इक्विपमेंट्स होते हैं, वो सारे कौन बनाता है? इंजीनियरिंग इंडस्ट्री बनाती है। तो इंजीनियर का डिमांड हर जगह है। बस उस उस माइंडसेट को आपको बदलना की ज़रूरत है कि जिस माइंडसेट से आप ये सोच रखते हैं। कुछ लोग, सब लोग को मैं नहीं कह सकता हूँ, बहुत सारे लोग हैं जो इंजीनियरिंग करते हैं उस चीज़ को सपोर्ट करते हैं कि नहीं अभी भी इंजीनियरिंग करके बहुत दूर तक हम जा सकते हैं, बहुत पैसा कमा सकते हैं, बहुत करियर है। लेकिन बहुत सारे लोग हैं निगेटिविटी फैलाते हैं। ये वही लोग हैं जो लाइफ में सफल नहीं हो पाए हैं, जो इंजीनियरिंग करने के बाद गवर्नमेंट जॉब को ही सब कुछ मान बैठे, गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में एक साल, दो साल, पाँच साल, आठ साल, दस साल पूरी लाइफ गुजार दिया, गवर्नमेंट जॉब नहीं लगी और किस तरह से अपनी लाइफ काटे हैं, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड। तो वो लोग एग्जाम्पल जरूर सेट करते हैं दूसरों के लिए कि नहीं अरे यार इसने इंजीनियरिंग किया था, पॉलिटेक्निक किया था या बीटेक किया था या आईटीआई किया था, जॉबलेस है तो तुम भी करने जाओगे तुम्हारी भी जॉब नहीं लगी। कि ऐसा ऐसा बस कहने के लिए है, इट डजेंट मैटर कि अगर उसकी जॉब नहीं लगी तो आपकी जॉब नहीं लगेगी, ये सब सिर्फ कहने की बात है। अगर हो सकता है आपको उससे ज़्यादा टैलेंटेड हो, आपको उससे ज़्यादा नॉलेज हो, तो ऑब्वियसली आपकी जॉब लग सकती है। और ये चीज़ें आपको समझना है, एक वे में, एक प्रोसेस में आपको स्टेप बाय स्टेप लाइफ में आगे बढ़ना, ओवरनाइट कोई चीज़ें नहीं हो जाती है। मैंने कई बार अपनी वीडियोस में बोला कि मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा कि दो हज़ार तीन हज़ार रुपये महीने से करियर स्टार्ट करके आज वो दस लाख पंद्रह लाख बीस लाख कमा रहे हैं। तो स्टेप बाय स्टेप लाइफ में आगे बढ़ोगे तब जा करके आगे बढ़ोगे। स्टार्टिंग में अगर मान लो आपका प्लेसमेंट नहीं होता तो प्लेसमेंट अगर नहीं हो पाता है तो भी टेंशन लेने की बात नहीं। ऑफ कैंपस बहुत सारे जॉब हैं, ऑफ कैंपस इंटरव्यू की प्रिपरेशन करो, क्या पूछे जाएंगे, रिटन एग्जाम किस तरह से होते हैं, इंटरव्यू में किस तरह पूछे जाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल पे कैसे काम करें, ये सारी चीज़ों पर जब आप काम करोगे, चीज़ें जानोगे, एनालाइज करोगे, अपने आप को एनालाइज करो। मॉक इंटरव्यू के बारे में हमेशा बोलता हूँ कि जब भी आप इंटरव्यू देने जाओ मॉक इंटरव्यू जरूर करो। मॉक इंटरव्यू करने से आपको कॉन्फिडेंस आएगा। आप देखो आईएएस के मॉक इंटरव्यूज होते हैं, बहुत सारे यूट्यूब पे आपने वीडियोस देखे होंगे आईएएस के मॉक इंटरव्यू जो होते हैं, तो ऑब्वियसली वो कहीं ना कहीं आपको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाते हैं, आपकी प्रिपरेशन स्ट्रांग होती है, आपको कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं ये चीज़ें राइट डायरेक्शन में जा रही हैं, ये सही डायरेक्शन में जा रही हैं और इस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। जब ये सारी चीज़ें आप माइंडसेट में लेके चलोगे ना, तभी आप लाइफ में आगे बढ़ पाओगे, वरना ऐसी सोच और ऐसी बातें आपको कहीं ना कहीं आपको माइंडसेट को चेंज करेंगी। जो लोग ये बोले कि इंजीनियरिंग का स्कोप खत्म हो गया, ऐसे लोगों से दूर रहो, ये कहीं ना कहीं आपको होपलेस कर रहे हैं। और होपलेस करेंगे तो ऑब्वियसली जब हम पढ़ते हैं तो हमें उतना नॉलेज नहीं होता, जब हम इंडस्ट्री में आते हैं जानते हैं तब, जैसे मैं भी जब फ्रेशर था लोग बोलते थे कि अरे इस ब्रांच का स्कोप नहीं, इस ब्रांच से मत करना, तो मुझे भी थोड़ा डर लगता था। ऑब्वियसली माइंडसेट में होता है पता नहीं जॉब लगेगी नहीं लगेगी, करियर कहाँ जाएगा, लोग क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे, इतना पढ़ के ये कर रहा वो कर रहा है, तो वो माइंडसेट सबके अंदर होता है। लेकिन जैसे जैसे मैं इंडस्ट्री में आया, कॉन्फिडेंस आया, चीज़ें उसके अकॉर्डिंग हुई, मेहनत किया, तो बस हमारे अब मेरे पास जवाब है, सब सबकी बातों का मैं जवाब दे सकता हूँ। तो मैं चाहता हूँ उसी तरह से आप लोग भी रहें कि वो माइंडसेट रखें कि जो ये लोग कहते हैं कि इंजीनियरिंग का स्कोप अब नहीं रहा, ऑब्वियसली वो अपना माइंडसेट ज़रूर एक बार चेंज करें। तो बस इस वीडियो में इतना ही, और होप गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगा, और पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और Career Adda channel यार टेलीग्राम पे भी आ गया, तो जो लोग टेलीग्राम पे वहाँ पे भी जाके ज्वाइन जरूर करें। Thank you.